Hello everyone, welcome back to my channel Easy Learning with Myra तो आज मैं आप लोगों के साथ लेसन प्लान शेर कर रही हूँ यह बाल हिस्टरी का लेसन प्लान है आई होब कि आप लोगों के लिए यह वीडियो उस्पुल होगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज दो लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो मैं चानल Easy Learning with Myra and don't forget to press the bell icon so that you get all the notification of my videos so let's get started so यह है मेरा लेसन प्लान सबसे पहले जैसा कि आपको पूरा प्रोसेस पता है अभी तक कि date, subject and topic हम मैं मेंचन करते हैं उसके बाद class period and duration यहाँ पर हमारा journal aims है जो कि हमारे syllabus और curriculum के base पर होता है कि अगर हम history पढ़ रहा है तो उससे जो है बच्चे क्या क्या सीखेंगे कि इस तरह के developments आएंगे उनमें इसके बाद यह जो हमारा specific aim होता है वो होता हमारे जो भी content हम पढ़ाने जा रहा है तो उससे related होता है कि यह जब बच्चे पढ़ेंगे तो उसके बाद बच्चे क्या सीखेंगे उससे इसके बाद आता है material aid previous knowledge जो बच्चे पढ़ चुके है previous knowledge के base पे कुछ questions हम पूछते हैं introductory question जिसे कहा जाता है उसके बाद last जो question होता है वो हमारा problematic question होता है और problematic question पूछने के बाद हम अपना statement of aim देते हैं कि आज हम class में क्या पढ़ने जा रहा है या क्या discuss करने जा रहा है so today we will discuss about the chapter socialism in Europe इसके बाद ये है मेरा presentation table सबसे पहला जो topic है that is the age of social change इस तरह से आप जो है यहाँ पर explanation दे सकते हैं यहाँ पर कुछ questions बच्चों से पूछे गया है students ने क्या response किया है वो आप यहाँ पर mention करेंगे कौनसी method है आपकी teaching की क्या material aid use कर रहा है वो आप यहाँ पर mention करेंगे और यह पढ़ाते हुए आप blackboard पर जो भी work show करेंगे या जो भी लिखेंगे तो उसको आप यहाँ पर black chart paper लगा कर आप यहाँ पर show करिएगा second topic है मेरा liberals, radicals and conservatives उसके बाद आप इस तरह से define करेंगे बच्चों को next topic is industrial society and social change industrial revolution के बाद किस तरह के changes आयते society में उसको आप discuss करेंगे बच्चों के साथ जो हमारा next topic है वो है socialism in Europe योरोप में socialism किस तरह से आया था और क्या हुआ था यह सारा कुछ जो है यहाँ पर mention किया हुआ ठीक है तो आप यह सारा कुछ बच्चों के साथ explain करेंगे लास्ट में जैसा कि आपको पता है कि कुछ comprehensive questions पूछते हैं जो आपने पढ़ाया है उसी के base पर आप कुछ questions पूछते हैं फिर यहाँ पर आपका आता है blackboard work यहाँ पर black chart paper में आप properly जो है जो भी आपने throughout आपने जो भी पढ़ाया है तो उसके बीच में आपने जो भी बताया है वो आप यहाँ पर mention करेंगे ठीक है उसको यहाँ पर mention कर देजेगा इसके बाद आता है recap question, recap question में आप fill in the blanks, true, false इस तरह से कुछ भी चीज़ें जो है वो बता सकते है इसके बाद आता है pupil teacher observation आपने class में क्या observe किया उसको आप यहाँ पर mention करेंगे और homework देने के बाद आपका जो यहाँ पर lesson plan है वो complete हो जाता है तो I hope कि आप लोगों को यह पसंद आया होगा please do like, share and subscribe to my channel thank you so much